नमस्कार तो आज हम बात करने वाले हैं अंडर 23 afc Asian cup qualifiers के लिए प्रोबेबल स्क्वाड जो है वो अनाउंस हो चुका है और कौन-कौन जगह बना पाएगा, तो हम उसी के बारे में, मतलब कौन-कौन जगह बना लेगा इसके बारे में तो नहीं, लेकिन कौन-कौन प्लेयर्स को लिया गया है और कितना सही लिया गया है हम उसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। और उससे पहले देखिए डूरंड कप जो है वो चालू हो चुका है और मोहन बागान वर्सेस बांग्लादेश आर्मी का पहला मैच था। मोहन बागान ने ताबड़तोड़ जीत हासिल करी 5-0, वो भी बी स्क्वाड के साथ, मतलब तीन सीनियर प्लेयर बोल सकते हैं या अर्श अनवर को भी ले सकते हैं, मतलब लेकिन बाकी तो मेन, बिना मेन स्क्वाड के। और देखिए जो फेवरेट प्लेयर्स जैसा बोल सकते हैं कि नासिरी का है, मनवीर का है या लिस्टन कोलासो का है या सुहेल भट्ट भी का है, चारों ने गोल मारा और नामटे ने भी गोल मार दिया, ठीक है। तो मतलब एक तरफा ही मैच लग रहा था ये, तो ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये बी स्क्वाड के साथ मैच है, मतलब ऐसा लग रहा था भाई ये क्या है, बांग्लादेश आर्मी पता नहीं किस तरह की टीम थी, मतलब पोजीशन भी मोहन बागान, गोल्स भी मोहन बागान और सब कुछ मोहन बागान, ठीक है। तो चलिए बहुत अच्छी बात है, मतलब यंग प्लेयर्स को गेम टाइम भी मिल गया, जीत भी मिल गई और बांग्लादेश आर्मी को हरा भी दिया। तो देखिए वैसे तो सबकी पैनी नजर जो है डर्बी के दिन के लिए है, लेकिन ठीक है अभी तो उसको टाइम है, तब तक जितने भी मैच होने वाले हैं आपको पूरे देखना है, because आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और मजा भी आएगा। तो डूरंड कप को बिल्कुल देखते रहिएगा। अब हम बात करते हैं अंडर 23 के जो भी प्रोबेबल्स हैं। और देखिए एक बात मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं सबको, क्योंकि कई फैंस जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, भाई ये जो है एशियन गेम्स वाला स्क्वाड नहीं है या उससे रिलेट नहीं करता है, ठीक है। एशियन गेम्स में अंडर 24 स्क्वाड जो जा रहा है वो अलग है, उसमें तीन सीनियर प्लेयर्स जाते हैं, ठीक है। यह है प्रॉपर afc जो अंडर 23 Asian Cup होता है उसके जो Qualifiers होना है उसके लिए प्रोबेबल स्क्वाड है, तो ये अलग है, ठीक है, समझ गए आप। तो चलिए अब हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गोलकीपर से। तो देखिए सचिन सुरेश, ऋतिक तिवारी, प्रभुसुखन गिल और अर्श अनवर शेख। अब देखिए मैं समझता हूं इनमें से कि सचिन सुरेश, प्रभुसुखन गिल और अर्श अनवर शेख, ये तीन नाम तो मैं बिल्कुल नो डाउट एकदम जाऊंगा आ, साथ में। लेकिन ऋतिक तिवारी की अगर हम बात करते हैं, देखिए ऋतिक तिवारी ने उतना गेम खेले नहीं है। अगर आप isl की बात करते हैं, एक गेम खेला है, उसमें भी गोल्स कंसीड किए थे काफी। तो मैं ऋतिक तिवारी का उतना कंफर्म नहीं बोल सकता कि वो रहेंगे नहीं रहेंगे, लेकिन हाँ अगर आप बोलेंगे कि चार में उनका नाम हो सकता है because he is एक यंग प्लेयर है। और सचिन सुरेश का परफॉर्मेंस आपको पता ही है, सचिन सुरेश का है, प्रभुसुखन गिल का है। और अर्श अनवर शेख की बात करें तो भाई ये तो afc कप भी खेल चुके हैं ऑलरेडी और अपना करिश्मा भी दिखा चुके हैं कि कितने अच्छे कीपर ये है। और प्रभुसुखन गिल तो भैया मतलब टॉप लिस्ट में चल रहे हैं अभी गोलकीपर्स की लिस्ट में, और सचिन सुरेश भी कहीं ना कहीं उसी कैटेगरी में आते हैं। तो गोलकीपर्स जो चुने गए हैं मैं समझता हूँ बिल्कुल सही है, मतलब क्योंकि अंडर 23 है ना, अभी उसके ऊपर एज होती तो और भी निकल सकते थे, लेकिन अंडर 23 इसलिए ठीक है। और डिफेंडर्स की तरफ हम बढ़ेंगे तो नरेंद्र गहलोत, तो नरेंद्र गहलोत की अगर मैं बात करूं तो मतलब क्या ही सीजन रहा उनका ओडिशा एफसी के लिए, कमाल का, तो बिल्कुल यहाँ पर डिजर्व करते हैं वो। Hormipam one of the finest एक डिफेंडर मैं मानता हूं उनको अपने indianfootball में अभी, और यंग टैलेंट के रूप में तो भैया मतलब वन ऑफ द बेस्ट ही हो गए वो।
उसका विकास युमनाम, ये भी एक लाजवाब डिफेंडर है, मतलब ये तो पूरी स्टॉपर की लिस्ट आ रही है आपके पास, मतलब क्या कहूँ इनके बारे में। विकास युमनाम बहुत ही शानदार, इनको हमने अंडर ट्वेंटी इंडिया टीम में भी देखा था, तब कमाल इन्होंने अपना जो है गेम प्ले दिखाया था। उसके बाद हेलन की बात करें भाई, ये मुंबई सिटी के लिए साइन हुए और एक कमाल के ये भी एक डिफेंडर है, तो बिल्कुल डिजर्विंग है ये भी। संजीव स्टालिन की बात करें, ये भी कमाल के डिफेंडर है, मतलब एक साइड बैक के रूप में आप इनको देख सकते हैं, बहुत ही शानदार। सुमित राठी, ये भी बहुत अच्छे, बाकी इनको मोहन बागान में ऐसे खेलने को उतना नहीं मिलता, लेकिन इसके बावजूद भी एक बार तो इमर्जिंग प्लेयर भी रह चुके हैं और काफ़ी अच्छा गेम प्ले है इनका। I hope कि अंडर 23 में, वैसे अंडर 23 में जगह बना लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि पहले भी बना चुके हैं। उसके बाद जितेंद्र सिंह की बात करें, ये भैया ये कमाल का प्लेयर है ये, क्योंकि ये ऐसा प्लेयर है भाई कि ये डिफेंसिव मिड भी खेल सकता है अगर आप इनको खिलाना चाहें तो, और डिफेंडर भी खेल लेगा। तो अभी आपको, आपके पास ऑप्शंस हैं इनके साथ, ठीक है। उसके बाद अब्दुल रबी की बात करें तो अब्दुल रबी भाई बहुत ही शानदार डिफेंडर मैं मानूंगा हैदराबाद एफसी के लिए, क्या गेम प्ले रहा है इनका, मतलब शानदार। तो बिल्कुल ये सभी डिफेंडर्स जो है आ, बहुत ही शानदार है, और इनमें से कौन मेन स्क्वाड में जगह बना पाएगा ये थोड़ा सा सोचने वाली बात है, आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा वो। फिर हम बढ़ेंगे मिडफील्डर्स की तरफ। सबसे पहले थोइबा सिंह, भाई कमाल सीजन रहा उड़ीसा एफसी के लिए, लाजवाब प्लेयर और बिल्कुल यहाँ पे जगह बनाई है उन्होंने, तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है। उसके बाद नामटे की जब बात आती है कि नामटे ने मोहन बागान के लिए बहुत कम खेला है, अगर आप इनका गेम टाइम देखेंगे तो बहुत ही कम गेम खेले इन्होंने, मतलब गेम तो खेले लेकिन कम गेम टाइम मिला है, मतलब 230 या ऐसा कुछ मिनट का गेम टाइम इनको मिला है, तो बहुत ज़्यादा खेले नहीं है इन्होंने। तो अभी कई लोग इनको क्रिटिसाइज भी करें कि नामटे उतने अच्छे नहीं है ये और वो, तो अभी देखिए जितना गेम टाइम उनको मिलता है उसमें काफ़ी काफ़ी टाइम उन्होंने प्रूव भी किया कि वो अच्छे हैं। कभी कभी अब देखो इतना कम गेम टाइम होता है, कभी कभी इंसान प्रूव नहीं कर पाता है। तो अभी यहाँ पे स्क्वाड में तो जगह बना ली because he is very good. और उसके बाद हम बात करेंगे जितेश्वर सिंह की, तो जितेश्वर भाई आपको पता है क्या खेला उन्होंने, मतलब ये प्लेयर तो ileague में भी शानदार था, चेन्नई में भी शानदार खेला, तो ये प्लेयर तो यहाँ जगह बनाना बिल्कुल लाजमी था। उसके बाद आयुष देव छेत्री, भाई ये एफसी गोवा के लिए जो खेले है मतलब शानदार, मतलब ये मतलब जितने भी ये प्लेयर्स आप सोच सकते हैं भाई अभी अंडर 23 और isl में ऑलरेडी इतना अच्छा गेम प्ले कर भी रहे हैं, तो बहुत ही शानदार बात है ये तो। विपिन मोहानन, मतलब विपिन मोहानन तो यार डिजर्व करते ही है, मैं तो उनको मतलब एशियन गेम्स के हिसाब से भी सोच रहा था, लेकिन उधर उनका स्क्वाड में नाम नहीं आया, तो यहाँ तो पक्का आनी था। मतलब अभी तो भाई बाहर का एक्सपीरियंस भी आ रहा है उनके पास, फॉरेन का, और केरला ब्लास्टर्स के लिए भी क्या शानदार खेले। मतलब देखो अगर आप भाई isl के स्क्वाड में जगह बना पा रहे हो, मतलब isl के प्लेइंग में, तो उससे बड़ी फिर क्या ही बात हो सकती है, आप अंडर 23 हो अभी तो। तो वही है कि ये जो कई प्लेयर्स है ये भाई प्लेइंग में जगह बना लेते हैं। उसके बाद ब्राइसन की बात करें, भाई ब्राइसन ने तो तीन गोल भी स्कोर किए, तो ये बंदा तो है जगह बनाना बिल्कुल जरूरी था, क्योंकि तीन गोल भी स्कोर किए उन्होंने isl के सीजन में। अमरजीत की बात करें, अमरजीत तो भाई एक ऐसे है कि मतलब मिडफील्ड में संभालने वाले खिलाड़ी है, तो बहुत ही मतलब ये भी डिजर्विंग है, और मेरे ख्याल में अमरजीत मेन स्क्वाड में भी जगह बना ही लेंगे। मतलब शानदार प्लेयर है भाई, आपको पता ही है, एक्सपीरियंस भी है और क्वालिटी भी है। तो मिडफील्डर्स में अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी का नाम जबरदस्ती आ गया है ऐसा कुछ, तो आप उसके बारे में बताइएगा और क्यों आ गया है या इसकी जगह किसी और को होना चाहिए था, वैसा भी आपको लगता है तो आप जरूर कमेंट में लिख के बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बढ़ेंगे फॉरवर्ड्स की तरफ। तो फॉरवर्ड्स में सबसे पहले आते हैं सौरव के। अभी कई प्लेयर्स इनको नहीं जानते होंगे, फैंस नहीं जानते होंगे। देखिए ये गोकुलम के प्लेयर है, isl प्लेयर नहीं है, ये गोकुलम के प्लेयर है। और लास्ट सीजन इन्होंने ileague में भी बहुत ज्यादा मैचेस नहीं खेले थे, लेकिन कुछ ही मैचेस खेले थे, लेकिन अभी ठीक प्लेयर है, क्योंकि अंडर 23 के हिसाब से आप देखेंगे तो ये भी भाई काफी प्लेयर्स को कॉम्पिटिशन देते हैं। तो बिल्कुल अगर उनको ऐड किया, क्योंकि देखिए ileague से भी ऐड करें तो थोड़ा सा मोटिवेशन भी होती है ileague प्लेयर्स के लिए भी जो वहां पे खेल रहे हैं। तो अच्छी बात है कि है ना, सभी प्लेयर्स ऐसा नहीं कि isl क्लब से ही आ रहे हैं, भाई ileague से भी आ रहे हैं। उसके बाद विक्रम प्रताप सिंह, मतलब ये नाम तो यहाँ जुड़ना ही था, ये नाम तो यहाँ जुड़ना ही था, कोई इसमें बहुत डाउटफुल है नहीं, ऐसा है कि नहीं। उसके बाद पार्थिव गोगोई, पार्थिव गोगोई तो भाई हम एशियन गेम्स में भी मांग कर रहे थे, लेकिन वहां पे वही है कि है वहां पे और भी प्लेयर्स तो अभी इधर आ रहे हैं भाई। चलिए ठीक है, मतलब पार्थिव गोगोई वैसे भी इसी के लिए प्रिपेयर हो रहे थे इतने टाइम से कि अंडर 23 जो नेशनल टीम है उसमें मेरा जो झंडे गाड़ना है। तो चलिए पार्थिव गोगोई भी आ चुके हैं। रोहित दानू, तो भाई रोहित दानू तो एक बहुत ही क्लास प्लेयर है, आपने इनका जो करिश्मा है वो देख ही चुका है हैदराबाद एफसी में, और नो सरप्राइज कि उन्होंने अंडर 23 स्क्वाड में जगह बनाई, एकदम डिजर्विंग। उसके बाद निंथोई की बात करें तो निंथोई भाई चेन्नई में खेले और काफी अच्छा, आपको पता है निंथोई एक बहुत ही अच्छा गेम प्ले करते हैं, मतलब एक एनर्जेटिक गेम प्ले इनके साइड से मुझे हमेशा दिखता है, तो बिल्कुल ही also deserve to be in the squad. फिर गुरकीरत की बात करें तो गुरकीरत का नाम तो मतलब अभी सबके मुंह पे ही है कि गुरकीरत तो होना ही चाहिए, उनका नाम तो फैंस एशियन गेम्स में भी चाह रहे थे, तो गुरकीरत ने जगह बनाई, बिल्कुल कोई डाउट वाली बात ही नहीं है गुरकीरत क्यों इस स्क्वाड में है। आयुष चिकारा की बात करें, आयुष चिकारा ने अपने आप को जो प्रूव किया अभी, है ना, क्योंकि आयुष चिकारा एक ऐसा नाम निकल के आया कि आ, पहले कोई जानता भी नहीं था, लेकिन जैसे मुंबई सिटी में उनको चांस दिया गया, अपने आप को जिस तरीके से उन्होंने प्रूव किया लाजवाब, तो बिल्कुल ही also deserve to be here. और फिर शिवशक्ति की बात करें तो शिवशक्ति तो एक नेशनल टीम को भी डिजर्व करते हैं, तो उस लेवल के प्लेयर है। तो अभी तो अगर मान लीजिए उनको नेशनल टीम में डायरेक्टली नहीं लेते अभी, तो अंडर 23 में उनका गेम प्ले हमको दिख पाएगा और एक जर्सी पहन के हम उनको देख लेंगे कि शिवशक्ति india के लिए फाइनली किस तरह से खेलते हैं, ठीक है। फिर उसका सुहेल भट्ट की बात करें तो भाई इस प्लेयर के तो जलवे चल रहे हैं अभी तुरंत में भी, कल ही उन्होंने अपना जलवा दिखाया मोहन बागान वर्सेस बांग्लादेश आर्मी का जो मैच हुआ, तो वाई ही is here ये मुझे बताने की जरूरत बिल्कुल नहीं, because भाई जो लेवल आ रहा है इनका गेम का भाई खतरनाक आ रहा है, मतलब एक अलग, और मैं तो काफी होप भी कर रहा हूँ फ्यूचर में बहुत अच्छा इनके साइड से हमको दिखना चाहिए। तो इस तरीके से फॉरवर्ड लाइन भी अभी देखिए एक ही प्लेयर है जो ileague से है, बाकी सब प्लेयर तो isl से है इसमें। तो आप इस प्रोबेबल स्क्वाड के बारे में क्या कहना चाहेंगे? आपको क्या कोई ऐसा प्लेयर लगता है जो डिजर्व नहीं करता हो आ गया हो, या कोई डिजर्व करता हो नहीं आया हो? ऐसा आपको जो कुछ भी लगता है आप जरूर कमेंट में लिख के बता सकते हैं। और इसके अलावा भी अगर आप डूरंड कप से रिलेटेड भी कुछ कहना चाहें तो आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और आप कितना एक्साइटेड है अंडर 23 Asian Cup qualifiers के लिए भी, वो भी आप जरूर कमेंट में लिखिएगा, ठीक है। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।